नमस्कार दोस्तों, Technical Unnat यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। तो गाइस आज के इस वीडियो पे हम सीखने वाले हैं कि कैसे यूट्यूब वीडियोस के लिए थंबनेल बनाया जाता है। मतलब कि मेरे थंबनेल्स तो आपने लोग, लोगों ने देखे होंगे, तो बहुत सारे लोग पूछते रहते हैं कि कैसे बनाते हो अपने थंबनेल। तो आज का ये वीडियो उसी चीज़ का ट्यूटोरियल होने वाला है, ठीक है। मतलब कि आज का ये वीडियो होने वाला है how to make thumbnails for YouTube videos. तो चलिए अब देरी किस बात की, वीडियो को शुरू करते हैं। बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। So let's start. देखो ये जो वीडियो है थोड़ा सा लंबा हो सकता है और ये वीडियो मतलब जो बिगनर है, बिगनर यूट्यूबर है या फिर थंबनेल बनाना सीखना चाहते हैं उन लोगों के लिए है। तो मैं यहाँ पे यूज़ में लूँगा पिक्सल लैब। तो पिक्सल लैब ओपन करने के बाद आपके पास कुछ इस टाइप का इंटरफेस आता है। तो सबसे मेन बात यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे थ्री डॉट पे जाना है। थ्री डॉट पे जाने के बाद यहाँ पे देखो एक ऑप्शन मिलता है इमेज साइज का। तो इमेज साइज के ऑप्शन पे जाना है। इमेज साइज के ऑप्शन पे जाने के बाद यहाँ पे एक प्रीसेट का ऑप्शन, प्रीसेट, तो प्रीसेट का ऑप्शन करा हुआ रहेगा। कस्टम में आपको कर देना है यूट्यूब थंबनेल, then आपको ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। अब मैंने ये बताया क्यों आपको, मतलब कि देखो ये जो रेशियो है ना, ये यूट्यूब थंबनेल के लिए रेशियो है, ठीक है। अगर आप दूसरा रेशियो पे बना दोगे तो उसके बाद यूट्यूब स्टूडियो पे जब थंबनेल सेट करने जाओगे तो परफेक्ट तरीके से नहीं सेट होगा। तो इसलिए इस रेशियो को आपको सिलेक्ट कर लेना है, then आपको थंबनेल बनाना है, जिससे कि मतलब कि जो आपका थंबनेल हो वो परफेक्ट तरीके से एडजस्ट हो जाए यूट्यूब स्टूडियो के ऐप पे। तो यहाँ पे हो चुका है, देखो देखो यहाँ पे रेशियो बन चुका है। यूट्यूब थंबनेल का जो हमने ऑप्शन है उसको सिलेक्ट कर लिया है। Then अब यहाँ पे अगर आप बैकग्राउंड में कोई भी बैकग्राउंड रखना चाहते हो या फिर कलर रखना चाहते हो तो बैकग्राउंड में कोई भी मतलब कि अगर आपके पास ऑलरेडी गैलरी में बैकग्राउंड है तो थ्री डॉट पे क्लिक करना है। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद यूज़ इमेज फ्रॉम गैलरी पे क्लिक करके आपको कोई सा भी एक बैकग्राउंड सिलेक्ट कर लेना है। हम यहाँ पे एक कलर सिलेक्ट करते हैं, ठीक है। कलर सिलेक्ट करने के लिए ये जो फोर्थ वाला ऑप्शन है ना, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद देखो दोस्तों यहाँ पे आपके पास एक ऑप्शन है कलर का, तो कलर के ऑप्शन पे जाना है। कलर के ऑप्शन पे देखो दो ऑप्शन है, कलर और ग्रेडियंट। तो कलर जो है ये आपके पास एक सॉलिड कलर रहेगा, मतलब कि एक सिंगल कलर। कलर पे अगर क्लिक करके आप कलर सिलेक्ट करते हो, सिंगल कलर देखो, और ग्रेडियंट है दो कलर का मिक्सचर। फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखो पिंक है एक साइड और एक साइड है रेड, मतलब कि कहीं पे भी आप दो कलर का मिक्सचर कर सकते हो, ठीक है। तो ग्रेडियंट वही है, तो यहाँ पे हम ग्रेडियंट ही रहने देते हैं। ग्रेडियंट रहने के बाद देखो अब यहाँ पे बैकग्राउंड में अगर आप कोई भी अपना एक फ़ोटो यहाँ पे देना चाहते हो, यहाँ पे जो थंबनेल है, थंबनेल पे अगर आप एक फ़ोटो देना चाहते हो तो फ़ोटो देने के लिए प्लस का आइकन पे क्लिक करना है, then from gallery पे जाना है। फ्रॉम गैलरी पे जाने के बाद यहाँ पे मैं आपको एक फ़ोटो सिलेक्ट करके दिखाता हूँ, ठीक है।
दोस्तों वीडियो को एंड तक देखते रहना जिससे कि आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाए, ठीक है। और अगर इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिलता है तो ज़रूर से लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे वीडियोस लेकर आते रहता हूँ। तो देखो यहाँ पे फ़ोटो जो है वो यहाँ पे आ चुका है। तो यहाँ पे अगर आप क्रॉप करना चाहते हो तो क्रॉप भी कर सकते हो। Then जो यहाँ पे डन का निशान है इस पर क्लिक करके आपको डन कर देना है। Then इसको अपने स्क्रीन पे एडजस्ट कर लेना है। यहाँ पे यहाँ पे हमने देखो यहाँ पे एडजस्ट कर लिया। Then अगर इस पर आप स्ट्रोक लगाना चाहते हो, स्ट्रोक मतलब बैकग्राउंड पे जो स्ट्रोक होता है ना, आउटलाइन जिसको कहते हैं, उसको अगर लगान लगाना चाहते हो तो यहाँ पे आपको इस पर क्लिक करना है, ये जो फोटो है इस पर क्लिक करना है। Then यहाँ पे थर्ड नंबर वाले ऑप्शन पे आना है, लेयर का ऑप्शन कहते हैं इसको। तो थर्ड नंबर वाला ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद शायद लेयर का ही कहते हैं, तो लेयर के ऑप्शन पे जाने के बाद स्ट्रोक है, स्ट्रोक के ऑप्शन पे जाना है आपको। Then enable कर देना है। Then देखो आउटलाइन बन चुका है। साइड में देखो यहाँ पे साइड साइड में है, मतलब कि वाइट वाइट टाइप का है यहाँ पे साइड साइड में देखो, यह है आउटलाइन, इसको आउटलाइन कहते हैं। तो स्ट्रोक लगाने के बाद अगर यहाँ पे आप कोई भी मतलब टेक्स्ट लगाना चाहते हो, टेक्स्ट, और यहाँ पे अगर इसका आप शैडो वगैरह देना चाहते हो तो शैडो का भी यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है, शैडो यहाँ पे देख सकते हो, तो यहाँ पे शैडो भी लगा सकते हो। Then यहाँ पे है प्लस के निशान पे क्लिक करके आप अगर मतलब कि टेक्स्ट लगाना चाहते हो तो टेक्स्ट पे क्लिक करना है। टेक्स्ट टेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे टेक्स्ट अपना लिखना है। तो मैं यहाँ पे क्या लिखता हूँ, मैं यहाँ पे लिखता हूँ how to make thumbnail for YouTube videos. तो यहाँ पे लिखता हूँ how to make, how to make हो गया, यहाँ पे डन कर देता हूँ। मतलब ये हो गया एक, मतलब एक एक करके लिखोगे ना तो प्रोफेशनल टाइप का लगेगा, अच्छा एडिट भी कर पाओगे। तो how to make हो गया। अब इसका अगर फॉन्ट चेंज करना चाहते हो तो यहाँ पे देखो ए बी का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे फॉन्ट का ऑप्शन मिलता है, ए बी का मतलब सिंबल है, तो उस पर आपको क्लिक करना है। उस पर क्लिक जैसे ही करते हो तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो आप लोग बहुत सारे फॉन्ट्स आपको देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे फॉन्ट्स को सिलेक्ट कर लेना है, then okay पे क्लिक करना है। Then यहाँ पे जो ये है फॉन्ट है ये लग जाएगा। Then इसका अगर टेक्स्ट का अगर कलर चेंज करना चाहते हो, यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है कलर का, तो कलर के ऑप्शन पे जाने के बाद आपको कोई सा भी एक कलर सिलेक्ट कर लेना है। Then gradient, इसमें भी आपको ग्रेडियंट मिलता है, देख सकते हो, मतलब दो कलर का मिक्सचर। तो यहाँ पे हम रख रहने देते हैं ग्रीन कलर को। Then यहाँ पे अगर आप इस, सॉरी यहाँ पे कट हो गया, ग्रीन कलर को रखने देते हैं, then right के निशान पे क्लिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो यहाँ पे शैडो वगैरह आप देना चाहते हो अगर, तो यहाँ पे शैडो के ऑप्शन पे जाके शैडो भी दे सकते हो, और अगर आउटलाइन देना चाहते हो स्ट्रोक के ऑप्शन पे जाके आपको स्ट्रोक एनेबल कर देना है। Then यहाँ पे लिखते हैं हम how to make हो गया, how to make, अब लिखना है थंबनेल्स, यहाँ पे लिखते हैं थंबनेल्स, थंबनेल्स, थंबनेल्स डन हो गया, ओके। और अब इसका जो है हम फॉन्ट इसको चेंज कर देते हैं। फॉन्ट चेंज करना तो मैंने आपको बता दिया अभी, तो इसलिए बार बार नहीं बता रहा हूँ। तो यहाँ पे देखो how to make thumbnails हो गया। तो अब देखो यहाँ पे अगर आप बैकग्राउंड में कोई कलर देना चाहते हो टेक्स्ट के, तो बैकग्राउंड के ऑप्शन पे जाना है आपको। Then आपको बैकग्राउंड को एनेबल कर देना है। देखो बैकग्राउंड में एक कलर लग गया, यहाँ पे बहुत सारे कलर भी सिलेक्ट कर सकते हो। और इसमें भी आपको ग्रेडियंट मिलता है, इसमें भी आपको ग्रेडियंट मिलता है। तो कलर बहुत सारे हैं यहाँ पे आपको मिल जाते हैं, तो हम यहाँ पे ब्लैक ही रहने देते हैं। Then है पैडिंग, लेफ्ट साइड में बढ़ाना चाहते हो तो बढ़ा सकते हो, राइट साइड में बढ़ाना चाहते हो तो बढ़ा सकते हो। Then है राइट, राइट के निशान पे क्लिक कर देना है। Then देखो यहाँ पे एक चीज़ हो गया, जो हमारा ये जो फोटो है ये फोटो ढक गया, ऊपर वाला पोर्शन ढक गया, फेस हमारा ढक गया। तो इसको मतलब कि ठीक करने के लिए लेयर वाले ऑप्शन पे यहाँ पे जाना है, यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे जाना है। Then thumbnails को यहाँ पे खींच के हमको नीचे आ ला देना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो थंबनेल का ऑप्शन, मतलब थंबनेल जो टेक्स्ट लिखा हमने उसका बैकग्राउंड का जो ई होता है, पैडिंग होता है, वो मतलब कि क्या बोलते हैं बैक साइड चला गया। और देखो फोटो हमारा जो है वो क्लियरली यहाँ पे नज़र आ रहा है। How to make thumbnail यहाँ पे लिखा हमने। Then यहाँ पे टेक्स्ट पे क्लिक करके हमको फिर से यहाँ पे लिखना है thumbnails for YouTube, for YouTube. Then done click कर देना है, then okay पे क्लिक करना है। अगर इसका भी आप फॉन्ट चेंज करना चाहते हो चाहते हो तो यहाँ पे कर सकते हो। Then देखो यहाँ पे, और कलर चेंज करना चाहते हो तो कलर भी चेंज कर सकते हो। मैंने आपको पहले भी एक बार बता रखा है, इसलिए बार बार नहीं बता रहा हूँ आपको कैसे करना है। तो यहाँ पे कलर भी चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस टाइप का हमारा थंबनेल जो है वो रेडी हो चुका है। टेक्स्ट में भी शेडो वगैरह आपको मैं एक बार दे के दिखा देता हूँ। शेडो ये कर दिया हमने ऑन, शेडो ऑन हो गया। तो राइट के निशान पे क्लिक कर देना। अब देखो थंबनेल जो है वो बन चुका है। और यहाँ पे और भी कुछ अगर आप गैलरी से अगर इमेज विमेज लाना चाहते हो तो प्लस वाले ऑप्शन पे जाके फ्रॉम गैलरी पे क्लिक करके आपको ऐड कर लेना है। तो यहाँ पे देख सकते हो थंबनेल जो है वो हमारा रेडी हो चुका है। और यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये वाला ये वाला है ऑप्शन, इसमें आपको कुछ भी छेड़खानी नहीं छेड़खानी नहीं करना है। ये मतलब कि बैकग्राउंड वगैरह है, यहाँ पे बैकग्राउंड मिल जाते हैं बहुत सारे। Then है एक ऑप्शन यहाँ पे टेक्स्ट ऐड कर सकते हो। Then है यहाँ पे लेयर का ऑप्शन, यहाँ पे स्टिकर ऐड कर सकते हो, शेप्स ऐड कर सकते हो, बहुत सारे शेप्स भी मिल जाते हैं आपको, एरो लगा सकते हो। Then है यहाँ पे लेयर का ऑप्शन, यहाँ पे कलर है, ये मतलब लेयर नहीं कहते हैं इसको, इसको कुछ और कहते हैं। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये वाला ऑप्शन से मतलब पहले इसका यूज़ है। यहाँ पे कलर पे जाके आप कोई भी कलर सिलेक्ट कर सकते हो। Then है यहाँ पे इफेक्ट कहते हैं इसको शायद, तो इफेक्ट वाले ऑप्शन पे विग्नेट आप लगा सकते हो यहाँ पे।
विग्नेट इसको कहते हैं, मतलब साइड साइड में थोड़ा सा आप जो कलर सेट करोगे वो साइड साइड में नज़र आएगा। Then है ब्राइटनेस बढ़ा सकते हो, कॉन्ट्रास्ट बढ़ा सकते हो, सैचुरेशन बढ़ा सकते हो, ये सब यहाँ पे आपको मिलता है ये वाला इफेक्ट वाला ऑप्शन पे, ठीक है। तो यहाँ पे देखो बन चुका है हमारा थंबनेल यहाँ पे। और अगर आप कुछ एडिट करना चाहते हो तो कर सकते हो। मैं यहाँ पे ज़्यादा कुछ यहाँ पे नहीं बता रहा हूँ क्योंकि वीडियो बन जाएगा आधा घंटा का, तो फिर आप देखोगे नहीं। तो यहाँ पे इतना सब कुछ हो चुका है। और यहाँ पे देखो टेक्स्ट वेक्स्ट है ये। Then यहाँ पे आप अगर सेव करना चाहते हो इसको तो यहाँ पे आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है एक्सपोर्ट इमेज। एक्सपोर्ट इमेज पे क्लिक करके दोस्तों आपको यहाँ पे कुछ इस टाइप का देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आपके पास है डायमेक करा हुआ रहेगा कस्टम में। आप अगर हाई क्वालिटी में सेव करना चाहते हो तो हाई में कर सकते हो, बेस्ट रहेगा अल्ट्रा में करना आप सिलेक्ट। Then है सेव टू गैलरी का ऑप्शन, तो इस पर क्लिक कर देना है। Then ये आपके गैलरी में सेव हो जाएगा। देखिए रेंडरिंग हो रहा है, then ये आपके गैलरी में सेव हो जाएगा। तो दोस्तों देख सकते हो ऐसे आप थंबनेल अपना यूट्यूब वीडियोस के लिए बना सकते हो। यहाँ पे चार्ज हमारा है टेन परसेंट। इसको अभी एडिट भी करना है, ये जो हमने वीडियो बनाया है इसको एडिट करना है, फिर पोस्ट भी आज ही करना है। तो इसीलिए एक लाइक बनता है। और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे वीडियोस लेकर आते रहता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। Take care, bye.